अरब आगे का अध्याय उन्तीस नरेंद्र और महेंद्रनात गुप्त नरेंद्र के घर के वरांडे में बैठे थे ठाकुर तुम्हें स्मरण कर रहे थे क्या कह रहे थे हाजरा ने बताया है कि तुम फिर किसी मुकद्दमे में पड़ गए हो पुराना मुकद्दमा है मकान वाला बाबा के समय से ही चल रहा है हाजरा को अब मालूम हुआ होगा ठाकुर क्या कह रही थे ठाकुर ने कहा है नरेंद्र जगदंबा को नहीं मानता देहे धारण करके शक्ति को मानना चाहिए शक्ति को अस्विकार करने में उसका इस सीमा तक जाना अच्छा नहीं अब तो शक्ति के ही अधिकार शेत्र में आया है जज साहब भी जब गवाही देते हैं तो उन्हें अपने आसन से उठकर गवाह के कठ घरे में आना होता है फिर उन्होंने मुझसे पूछा क्या तुम से नरेंद्र की भेंट नहीं हुई मैंने बताया कि इधर नहीं हुई बोले एक बार मिलना और गाड़ी में बैठा कर यहां ले आना नरेंद्र ने कोई उत्तर नहीं दिया आज दक्षनेश्वर चलोगे नहीं, आज नहीं मुझे बैरिस्टर के पास मिलने जाना है मुकदमे की अगली तारीख के लिए इस आर्थिक स्थिती में तुम मुकदमा कैसे लड़ रहे हो नरेंद्र अपने अधरों पर एक अवसन मुस्कान ले आया बैरिस्टर बाबा के मित्र है वो हमारी साहता कर रहे है और कुछ घर का सामान बिक रहा है ठाकुर शनिवार को अधरचंदर सेन के घर आ रहे है वहीं आ जाओ शनिवार को ठीक है आने का प्रयत्न करूंगा ठाकुर अपने कमरे में अकेले बैठे सहजा वस्था में हलके हलके कोई गीत गुनगुना रहे थे नरेंद्र ने आकर उनके चरण पकड़ लिए ठाकुर ने उसकी ओर देखा क्या है रे आज ये सब क्या हो रहा है आपने कहा था कि अपनी माँ और भाईयों के पालन का दायत्व मुझे सौपा गया है हाँ कहा तो था यदि मा की च्छाना होती तो तेरे पिता का देहान क्यों होता अपने दायत्व को पूर्ण करने में मैं सर्वता असमर्थ रहा हूँ तो जिसका दायत्व है उसे ही लोटा रहा हूँ तो मेरे पाउं क्यों पकड़े हुए है आप जगदंबा से कहें कि वो अपना काम अपने हाथ से करे मुझे इस दायत्व से मुक्त करे क्या हो गया है आज तेरा पौरुष इतना दीन क्यों हो रहा है क्योंकि अपने पौरुष का ब्रहम मिठ गया है मेरी माँ और भाईयों का कश्ट दूर करने के लिए आपको जगदंबा से प्रार्थना करनी होगी ठाकुर छिटा कर अलग खड़े हो गए मैं ऐसी सांसारिक बातें माँ से नहीं कहता उसकी माया है, वो स्वयम चलाए, जैसे उसका मन चाहे मैं टांग अड़ाने वाला कौन हूँ? नरेंदर हट पूर्वक बोला, जब संसार उसका है तो संसारिक बातें भी तो उसी से ही कही जाएंगी तू कहां मानता है कि संसार उसका है? मानता है क्या? मा को तू नहीं मानता, इसलिए तुझे कश्ट है ये सब्ते नहीं है कि मानता नहीं सब्ते ये है कि मैं मान को जानता नहीं तो फिर तू उससे क्यों कहलवाना चाहता है जिसे तू जानता ही नहीं? उससे क्यों नहीं कहता जिसे तू जानता है? नरेंदर की आँखे गीली हो गई उसी से तो कह रहा हूँ मैं तो केवल आपको ही जानता हूँ आप मा को जानते हैं तो मेरे लिए आप ही उनसे कहिए अरे मैंने कितनी ही बार कहा है मा नरेंद्र का दुखकष्ट दूर कर दो पर तु मा को मानता नहीं इसी लिए मा सुनती ही नहीं आप फिर कहिए मेरी और से कहिए जब तक न माने तब तक कहिए नहीं तो मैं आपके चरण नहीं छोड़ूँगा तू तो बहुत हथी है रे अच्छा तू स्वयम मा से कह तू मा को नहीं जानता तो जान पहचान कर ले नरेंद्र को लगा कि ठाकुर ठीक कह रही है वो व्यर्थ ही हट कर रहा है जान पहचान करने से ही तो परिचय होगा अपना मार्ग स्वयम अपने पैरों से चलना होता है रे किसी के कंधे पर चड़ कर कितनी यात्रा हो सकती है मा मेरी बात सुनेंगी? क्यों नहीं सुनेंगी? जगदंबा है वो, सब की मा पुत्र की प्रार्थना पर ध्यान नहीं देंगी क्या? नरेंद्र आत्मली निसा सोचता रहे गया क्या कहे वो? आज मंगलवार है रात को काली मंदर में जाकर मा को प्रणाम कर तु जो कुछ मांगेगा मा तुझे वही देंगी ठाकुर के स्वर में वचन कासा भाव आ गया मेरी मा चिन्मई ब्रह्म शक्ती है उन्होंने अपनी इच्छा से इस संसार का प्रसव किया है वो चाहें तो क्या नहीं कर सकती? ठाकुर के चरणों पर से नरेंद्र की पकड़ शितिल हो गई ठाकुर ने अपने पैर खिसका लिए नरेंद्र उठ बैठा जा मन की उद्विग्नता शांत कर चिन्ता, विरोध और अहंकार को गंगा में तिरोहित कर आ मन में सतोगुण की वृद्धी कर मा का ध्यान कर नरेंद्र उन्हें हाथ जोड़कर गंगा तट पर जा बैठा रात का एक प्रहर बीत चुका था नरेंद्र वैसे ही गंगा तट पर बैठा था ठाकुर उसके निकट आ खड़े हुए जा अब मंदर में जा मा के दर्शन कर अपने परिवार के लिए जो मांगना हो मांग ले नरेंद्र ने एक बार द्रिश्टी उठा कर उनके चहरे की ओर देखा और फिर उठ खड़ा हुआ वो मंदर की ओर चल पड़ा ठाकुर भी उसके पीछे पीछे चले किन्तून की चाल परियाप्त धीमी थी वो मंदर की ओर ना जाकर अपने कमरे में बैठ गए जहां से मंदर का द्वार दिखाई पड़ता था उन्होंने देखा कि नरेंद्र मंदर में प्रवेश कर रहा था नरेंद्र ने मंदर में प्रवेश किया उसका चहरा जैसे आवेश से दिप्त था मन में आतुर्ता थी अपने चारों ओर वो जैसे किसी दिव्वे अस्तित्व का अनुभव कर रहा था उसे लगा मंदर जैसे इस लोक का अंग नहीं था उसमें तो दिव्वे एश्वरे का लोक वर्तमान था उसने दृष्टी उठा कर मा की प्रतिमा की ओर देखा वो निर्जीव प्रतिमा नहीं थी यथार्थ में ही चिन्मई, अनंत प्रेम और सौंदर्य की आधार रूपनी सशरीर विद्यमान थी नरेंद्र का हृदय भक्ती से आपलावित हो रहा था अत्यंत विहवल बालक के समान उसके कंठ में से एक सिसकारी उभरी आंखों में अश्रू आ गए, उसके हाथ जुड़ गए और मुख से निकला मा, वो भुमिष्ट हो, मा को बार-बार प्रणाम करता रहा ना मन में और कुछ था, ना जीहिवा पर बार-बार स्वतह ही उच्चारित हो रहा था, मा वो जैसे मा के दर्शनों से अभिभूत था कई बार प्रणाम कर मा मा पुकार लेने के पश्चात उसकी दृष्टी मा के मुख पर जैसे चिपक गई उसका संपोर्ण अस्तित्व उसकी दृष्टी में ही समा गया उसके मुख से प्रस्फुटित हुआ मा मुझे भक्ती दो, वैराग्य दो, विवेक दो मा ताकि मैं तुम्हारा अबाद दर्शन करता रहूं उसे लगा कि वो किसी शान्ती सागर में किसी शान्त द्वीप पर बैठा था आसपास कुछ नहीं था सारा संसार प्रपंच विलीन हो गया था बस वो था और मा थी ठाकुर ने अपने स्थान पर बैठे देखा कि नरेंद्र मंदर से बाहर आ रहा है उसके पैर डगमगा रहे थे जैसे नशे में हो मन जूम रहा था और अध्रों पर मा की स्थुती थी वो परयाप्त निकट आ गया तो ठाकुर ने पूछा क्यों रे मा से ग्रस्ती का अभाव दूर करने की प्रार्थना की है न नरेंद्र चौंका कुछ विस्मित और कुछ चिंतित हुआ नहीं महराज वो तो मैं भूल ही गया उनका अधार कैसे होगा जिनको समय पर अपने हित अहित का ध्यान नहीं रहता मैं तो तेरे लिए इशान जैसे छोटे छोटे अधिकारियों से भी याचना करता रहता हूँ और तू है कि मा के सामने से भी खाली हाथ लोट आया खाली हाथ? नहीं मैं खाली हाथ तो नहीं लोटा महराज याचना तो मैंने भी की किन्तू अब क्या करूं महराज? जा जा ठाकुर ने जैसे उसे मंदिर की और धकेला फिर जाकर प्रार्थना कर अभी कुछ नहीं बिगड़ा ठाकुर अपने स्थान पर बैठे मुस्कुराते रहे उन्होंने देखा कि नरेंद्र पुनहा मंदिर में गया है उन्होंने अपनी आँखें बंद कर ली ठाकुर ने अपनी आँखें खोडी नरेंद्र मंदिर से बाहर आ रहा था वो क्रमशाहा उनके निकट आता गया किन्तु ठाकुर के चहरे पर कोई उच्छुकता अथ्वा जिग्यासा नहीं थी वो जानते थे कि क्या हुआ है नरेंद्र उनके निकट आ गया क्यों रे अब की बार तो कह आया न नरेंद्र चौका उसकी तलीनता भंग हुई वो जैसे किसी सम्मोहन से जागा नहीं महराज तो फिर क्या कर आया मैं तो अपने वश में ही नहीं रह पाता महराज मा को देखते ही उनके प्रभाव से संसार की सारी बातें भूल कर केवल ग्यान भक्ति लाब की बातें ही कह पाता हूँ ये क्या रे स्वयम को संभाल कर वैसी प्रार्थना क्यों नहीं करता हो सके तो एक बार जाकर उन बातों को कह आ जल्दी जा नरेंद्र देख रहा था ठाकर उसे भीतर धकेल रहे थे जैसे ततकाल न गया तो देर हो जाएगी नरेंद्र पुनह मंदिर की ओर चला गया ठाकर उसे जाते देखकर मुस्कुराते रहे इस बार मंदिर में प्रवेश करने पर नरेंद्र का नुभव आत्म विस्मृती का नहीं हुआ मा सामने साक्षात खड़ी थी नरेंद्र का अपना अस्तित्व भी विलीन नहीं हुआ उसे स्मरण रहा कि वो क्या मांगने आया है मा सनेमई द्रिष्टी से उसकी ओर देख रही थी जैसे पूछ रही हो क्या चाहिए तुझे? मांग! जो मांगना है तुझे? मांग! लज्जा के मारे नरेंद्र के पाउं जड़ हो गए कंठ सूख गया और जिवा निस्पंद हो गई उसने मा की ओर देखा मैं और कुछ नहीं मांगता मा मुझे ज्ञान और भक्ती दो उसका मन एकागर होता गया तुम्हे पराया मानकर तुमसे मांगने आया था जैसे तुम्हे मेरा ध्यान ही ना हो मा को अपने शिशु का ध्यान नहीं होगा तो और किसे होगा? मा ने यदि अपने शिशु के मुख से दूद का कटोरा हटा लिया है, तो उसका भी कोई कारण होगा शिशु को कोई ऐसा रोग होगा, जिसमें दूद पीना उसके लिए हानिकारक होगा मुझे भक्ती और ग्यान दो मा, केवल भक्ती और ग्यान और कुछ नहीं मा, मा, ठाकुर अपने स्थान पर बैठे, नरेंद्र को मंदर से निकलते देखते रहे, वो पूर्ण तहा आत्मलीन था क्यों रे, मांग लाया मा से धन दौलत नरेंद्र ने एक दृष्टी उन पर डाली और सीधे उनके चरणों पर जागिरा आपने ही मुझे विस्बृती में डाल दिया, मेरा ये मती भ्रम आपका ही दिया हुआ है, अब आपको ही कहना होगा, जिससे मेरे परिवार वालों को अन्नवस्त्र का कष्ट न हो अरे मैं तो वैसी प्रार्थना किसी के लिए भी नहीं कर सका, मेरे मुख से तो वैसी कोई सांसारिक याचना निकलती ही नहीं तो मैं अब किस के पास जाऊं, किस से याचना करूं, तुझे कह दिया कि जो कुछ मां से मांगेगा, वही पा जाएगा, तो अब और क्या चाहिए तुझे पर मां के सम्मुख जाकर मैं कद्दू कोहडा तो नहीं मांग सकता, नहीं मांग सकता मैं मां से तु मांग नहीं सका, तो तेरे भागे में सांसारिक सुख है ही नहीं अब बता, मैं क्या करूँ मां से नहीं कहना चाहते, तो आप स्वयम ही वर दीजिए कि मेरे परिजनों के कश्ट दूर हूँ आपके एक बार कह देने से ही उनके अभावों की पूर्ती हो जाएगी तुझे विश्वास है? हाँ, मुझे द्रड विश्वास है ठाकुर उसकी ओर देखते रहते हैं नरेंद्र अब भी उनके चरण द्रडता से पकड़े हुए था अच्छा जा, उनको मोटे अन और वस्त्रों का कोई अभाव नहीं रहेगा नरेंद्र ने उनके चरण छोड़ दिये एक बार उनकी ओर देखा और फिर अपना मस्तक ही उनके चरणों पर रख दिया तीस प्राताह अपने कमरे में बैठे ठाकुर गा रहे थे नरेंद्र उनके निकट बैठा था, बैकुंठनात भी वहीं था तुमी जले तुमी स्थले, तुमी आध्यामूले गोमा आओ सर्वघटे अक्षपुटे, साकार आकार निराकारा तुमी संध्या, तुमी गायत्री, तुमी जगधात्री गोमा तुमी अकुले रबान कत्री, सदा शिवेर मनोहरा मात्वम ही तारा, तुमी त्रिगुन धरा, परात्परा तौरे जानी मा, ओ दीन दया मै, तुमी दुर्ग मेते दुखहरा उन्होंने नरेंद्र पर एक स्नेहमई द्रिष्टी डाली और फिर बैकुंठनात की ओर देखा और सहसा वो गंभीर दार्शनिक भक्त से एकदम बच्चा बन गए निपट बालक के समान मचल कर बोले तंबाकु पिऊंगा बैकुंठनात कुछ अटपटा गया फिर उठा और चिलम में तंबाकु लगा कर ठाकुर का हुक्का उनके हाथ में दे दिया ठाकुर ने हुक्का पकड़ा ताबड तोड दो तीन बार खींचा और हुक्का बैकुंठ की ओर बढ़ा दिया बैकुंठ ने हुका थाम लिया और चकत होकर उनकी ओर देखा चिलम में पिऊंगा ठाकुर बोले बैकुंठ के कुछ करने से पहले ही उन्होंने स्वयम ही हुक के पर से चिलम उतार ली दो-तीन कश लिये और चिलम को नरेंद्र के मुख से सटा कर बोले पी, मेरे हाथ से पी हत्प्रव बैकुंठ ने ठाकुर की ओर देखा नरेंद्र भी कुछ संकुचित हो गया ठाकुर ने उसे डपट दिया तेरी बुद्धी बड़ी छोटी है रे क्या तू और मैं भिन्न है उन्होंने अपनी ओर संकेत किया ये भी मैं हूँ और फिर नरेंद्र की ओर संकेत किया वो भी मैं हूँ उन्होंने नरेंद्र को चिलम पिलाने के लिए उसकी ओर बढ़ा दिया लाइए, मुझे दीजिये मैं स्वयम पी लूँगा ठाकुर ने अपना हाथ उसके मुक से सटा दिया नहीं, मेरे हाथ से पी बाद्धे होकर नरेंद्र ने दो-तीन बार खीचा उसके मुहू हटाते ही ठाकुर स्वयम उसी चिलम से पीने लगे नरेंद्र व्याकुल हो गया महराज, आपका हाथ उच्चिष्ट हो गया है हाथ धोकर तंबाकु पीजिये ठाकुर उसी प्रकार चिलम पीते रहे धत मूर्क, तुझ में भारी भेद बुद्धी है